चलिए, कहते हैं क्या कि आइए प्रकृति की सैर करें और पौधों से मित्रता कर उनके विषय में अधिक जानकारी प्राप्त करें। जैसा कि आप सभी जानते हैं बेटा कि हम हमारे मित्र के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। अब ये नहीं कह सकते कि मित्र के बारे में आप सब कुछ जानते हो, हर किसी का अपना एक हिडन फैक्टर होता है, वो चीजें छुपाने का होता है, मतलब हर चीजें हर किसी को नहीं पता होती है, लेकिन हम अपने मित्र के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। इसीलिए यहाँ पर टाइटल में लिखा है बेटा कि चलिए पौधों के बारे में जानते हैं, उनसे मित्रता करते हैं। बिल्कुल करेंगे बेटा, क्योंकि हमें पौधों के बारे में पता होगा तो पौधे हमारे क्या बन जाएंगे, मित्र। नाउ अब हमारे पास है 7.1 शाक, झाड़ी एवं वृक्ष। पहले हम समझेंगे कि शाक की कैटेगरी में किसको डालते हैं, झाड़ी की कैटेगरी में किसको डालते हैं और वृक्ष की कैटेगरी में हम किसको डालते हैं। विभिन्न प्रकार के पौधे होते हैं, उनमें से कईयों को बेटा कहा जाता है शाक, कईयों को कहा जाता है झाड़ी और कईयों को कहा जाता है वृक्ष। शाक बेटा सबसे छोटे होते हैं, छोटे छोटे हर्ब्स होते हैं। जैसे आप अपने दिमाग में शाक आते ही समझ लीजिए पालक की बात, तो पालक छोटे होते हैं। वहीं पर झाड़ी की बात की जाए तो झाड़ियां जो है वो थोड़ी बड़ी होती है, जैसे कि बेरी की झाड़ियां होती हैं, लाल कलर की जो बेरी होती है बेटा, उनकी झाड़ियां होती हैं, जो मतलब आपके ऑलमोस्ट आपके जितनी हाइट के होते हैं वो झाड़ियां होती हैं, बहुत सारी शाखाएं निकली होती हैं उनमें, और वो ज्यादा मोटे तनों से नहीं बने होते हैं, उनके तने जो है वो पतले होते हैं पर बहुत सारे होते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें वृक्ष की, तो वृक्ष के बारे में तो क्या कहना है, वृक्ष क्या होंगे बेटा, वृक्ष होंगे जो बड़े बड़े होते हैं, मतलब मोटी शाखाएं, बड़े बड़े तने, बड़े बड़े पत्ते, फल भी बड़े। अब इसमें अगर मैं क्लासीफाई करने के लिए बोलूं तो आप इसे बोलेंगे बेटा क्या, वृक्ष। ये क्या है आपका पहला जो फिगर आपको दिखाई दे रहा है जिसमें ये बच्चा लिपटा हुआ है, दिस इज वृक्ष। एंड अगर हम इसकी बात करें बेटा तो ये है हमारा क्या बेटा बताओ, दिस इज कॉल्ड झाड़ी, ठीक है, ये झाड़ी होगी। और वहीं पर जो छोटे छोटे दिख रहे हैं यहाँ पर एरो हेड से आप देख सकते हो, इन्हें हम कहेंगे शाक। तो वही कह रहा है कि चलिए अब हम कुछ समझते हैं क्रियाकलाप के जरिए। क्रियाकलाप है हमारे पास एक, उन पौधों के तनों एवं शाखाओं को ध्यानपूर्वक देखिए जो आपसे कम लंबे हैं, यानी कि उनको गौर से देखना बेटा जो आपसे कम लंबे हैं। आपसे कम लंबे का मतलब कि आप अभी 6th class में हैं तो ऑलमोस्ट आपकी जो उम्र होगी बेटा वो 11 साल की होगी, यानी 10 साल, 11 साल, 12 साल, इन तीनों में से एक हो गया आपका। या तो आप 10 साल के होंगे बेटा, या 11 के, या 12 के होंगे, ठीक है, डेफिनेट सी बात है। तो ये कह रहा है क्या कि 10 साल के हैं तो आपकी नॉर्मल हाइट जो होगी वो अभी चार, साढ़े चार फीट होगी, साढ़े चार फीट के आसपास में होगी आपकी हाइट। अब कह रहे हैं क्या कि आपके हाइट से छोटे जो पौधे आपको आसपास में दिखाई देते हैं उनको देखिए जो आपसे कम लंबे हैं, जिनकी लंबाई लगभग आपके बराबर है तथा जो आपसे बहुत अधिक लंबे हैं। कुछ आपसे छोटे होंगे बेटा, छोटों में बहुत छोटे आ सकते हैं, समझ में आ रहा है। यानी मैंने कहा कि एक पालक के पौधों की बात की जाए तो पालक तो बहुत छोटे होते हैं, हमारे हाथ के जितने होते हैं इतने बड़े, इतने बड़े या इतने बड़े होते हैं, तो ये बहुत छोटे हैं हमारी हाइट की कंपैरिजन में बेटा, ये बहुत छोटा है। तो कुछ आपसे बहुत छोटे होते हैं, कुछ आपसे बराबर की लंबाई के होते हैं और कुछ जो होते हैं वो आपसे बहुत बड़े होते हैं, ठीक है। तने को स्पर्श कीजिए तथा यह जानने के लिए कि कोमल है अथवा कठोर, यानी कि आप तने को स्पर्श करेंगे, उसका जो तना होगा बेटा उसको स्पर्श करेंगे, मोड़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तोड़ना नहीं है, ये ध्यान रखें, तोड़ना नहीं है, मोड़ने की कोशिश करना है। इसे धीरे से एक और मोड़ने का प्रयास कीजिए, वही बोल रहा है। ध्यान रखें कि वह टूटे नहीं, तोड़ना नहीं है, मैंने बोला आपसे। लंबे पौधे के तनों की मोटाई मापने का प्रयास करें, यानी कि अब आपने देखा कि जो सबसे बड़ा पौधा आपके आसपास में है उसकी आपको लंबाई मापनी है। बहुत ही सिंपल सी चीज अब तक हमने क्या देखी, यानी इस क्रियाकलाप में था क्या, क्रियाकलाप जो अभी हमने एक किया इसमें क्या कह रहा है भैया, कुछ नहीं करना आपको, आपको क्या करना, बगीचे में जाना है, बगीचे में जाकर आसपास में जो भी बगीचा होगा उसमें जाना है और उसमें जाने के बाद आपको कुछ अवलोकन करना है। अवलोकन में क्या करना है आपको, उसकी कुछ पत्तियां तोड़नी है, ठीक है। पत्तियां अगर आप नहीं भी तोड़ते हैं तो चलेगा, कुछ तोड़ने का मतलब एक दो ही तोड़ना बेटा, बहुत सारे नहीं तोड़ के जमा कर लेना क्योंकि पत्तियां हमें नहीं तोड़नी चाहिए। पर अगर आप अवलोकन करने के लिए तोड़ना चाहते हैं तो कर सकते हैं, एक दो पत्तियां आप तोड़ सकते हैं, ठीक है। और हाँ, ये ध्यान रखें कि पौधा अगर बहुत छोटा है बेटा, उसमें पत्तियां ही तीन चार पांच है तो बेटा उसमें पत्तियों को तोड़ना नहीं है, वहीं पर लगे लगे आप उसे छूकर महसूस कर सकते हैं। तो कह रहा है क्या कि आप उनके पत्तियों को महसूस कीजिए, उनके तनों को, उनकी शाखाओं को महसूस कीजिए कि वो कोमल है या नहीं। फिर उसको बैंड करने की कोशिश कीजिए कि वो मुड़ पा रहा है कि नहीं मुड़ पा रहा है। अगर मुड़ रहा है तो बताना है, नहीं मुड़ पा रहा है तो बताना है, ठीक है। चलिए अब कहते हैं क्या कि कुछ यहाँ पर पौधों के नाम दिए गए हैं जिनके बारे में हमें बात करनी है बेटा। सारणी 7.1, कभी भी ध्यान रखें बेटा, क्रियाकलाप सिर्फ समझाया जाता है, टीचर आपको समझाएंगे करवाएंगे, पर उसके आधार पर टेबल को भरना आपका काम होता है, क्योंकि जो चीजें आप सीधे तौर पर सीखते हैं, यानी जब आप ये क्रियाकलाप करोगे और सीधे तौर पर सीखोगे तो इसको आपको रटना नहीं पड़ता, आपको हमेशा याद रहता है। अच्छा कैसे करना था, और वैसे बताया था ना हमारे सर ने, तो इस तरीके से आपने याद रख सकते हो। तो चलिए क्रियाकलाप करते हैं और सारणी 7.1 पौधों के संवर्ग के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर लिखा है पौधों का नाम, आपको टमाटर के पौधे लेने हैं, आम का और नींबू का लेना है। जो टमाटर का पौधा है वो छोटा है और आम बहुत लंबा होता है और नींबू जो है वो थोड़ा लंबा होता है, यानी आपकी ऊंचाई की तुलना में होता है या आपसे थोड़ा सा बड़ा हो सकता है। वहीं पर आम के पौधे की बात की जाए तो बहुत बड़ा होता है। चलिए अब हम बात करते हैं, क्या टमाटर, टमाटर जो छोटा है उसका तना हरा है? हाँ जी है। क्या आम का तना हरा है? नहीं, उसका तना हरा नहीं मिलेगा बेटा आपको, आम के पेड़ की बात कर रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या नींबू का तना हरा है? नहीं है। कोमलता की बात करें, टमाटर कोमल है? हाँ, टमाटर का जो तना होता है बेटा वो कोमल होता है, ठीक है। आम, आम के बारे में क्या ख्याल है? कोमल नहीं है, ठीक है, मृदु है ये। नींबू की बात करें थोड़ा बहुत, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं थोड़ा बहुत लिख सकते हैं यहाँ पर, समझ में आ गया? या फिर नहीं लिखना है तो नहीं लिख सकते हैं। हाँ तो बिल्कुल भी नहीं है, कोमल तो नहीं होता ये, पर हाँ ये है कि बहुत कठोर भी नहीं होता है।
टमाटर मोटा नहीं होता है, आम मोटा होता है, नींबू नींबू मोटा नहीं होता है। कठोरता की बात की जाए, आम कठोर है, नींबू कठोर है और टमाटर कठोर नहीं है। समझ में आ गया? नींबू के बारे में भी आप कह सकते हैं मोटा होता है, पर बहुत मोटा नहीं होता है, थोड़ा मोटा लिख सकते हैं आप इसमें, बहुत मोटा नहीं होता। ये नींबू के ना जो तने होते हैं वो ज्यादा मोटे नहीं होते बेटा, इतने से कुछ आते हैं, इतने से आपके हाथों में आराम से आ जाएंगे। जबकि आम का जो पेड़ होता है वो आपके हाथों में क्या, आपके बाजुओं में भी नहीं आता है। ठीक है, तने के आधार से शाखाएं जो निकलती हैं वो कैसे निकलती हैं? तने के आधार से निकलती हैं, बताइए क्या तने के आधार से निकलती हैं? हाँ, यहां पर हाँ आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद कह रहा है आम, आम तने के आधार से निकलती है, बताओ हाँ या ना, बताओ बताओ। तने के आधार से निकलने का क्या मतलब है कि भैया जहां तना होता है ना उसके शुरुआत से ही निकल जाती है, जबकि पेड़ पौधों में जो है वो उसके आधार से नहीं दिखता, ऊपर चोटी पर दिखता है वो आपको। तो टमाटर में तो हाँ आ जाएगा, आधार से है क्योंकि वो बिल्कुल झाड़ियों की तरह होते हैं, आम में नहीं आ जाएगा। उसके बाद तने के ऊपर से, ऊपर से, तने के ऊपर से निकलता है, तो टमाटर में ऊपर से निकलता है या आधार से निकलता है? तो देखो इसमें अगर ये आधार से निकला तो ऊपर से नहीं आएगा। ठीक है, आ गया समझ में? और ये ऊपर से नहीं आएगा, ये आधार से निकलता है। उसके बाद पौधों का संवर्ग, ये शाक है, ये वृक्ष है और ये झाड़ी है। तो इस तरीके से हमने बेटा इन तीनों के बारे में बात की। अब यहां से तालिका से आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा, तालिका हमको क्या सिखाना चाह रही है, यानी ये जो सारणी है बेटा, इस सारणी से आपको क्या सीखने के लिए मिल रहा है। भैया हमने क्या सीखा, तो सीखा क्या, टमाटर, टमाटर के पौधे छोटे होते हैं, आम का पौधा बहुत बड़ा होता है, पौधा नहीं कह सकते उसके पेड़ का नाम देंगे क्योंकि पौधे थोड़े छोटे लेवल के, आ, मतलब आप कह सकते हैं पौधों को, पौधों मतलब पेड़ पौधों को कैटेगराइज करते हैं जो थोड़े हमारे हाइट के होते हैं। और नींबू जो है वो थोड़ा लंबा होता है, नींबू जो है वो थोड़ा लंबा होता है पर बहुत लंबा नहीं होता। उसके बाद हमने पढ़ा कि जो झाड़ियां होती हैं बेटा और जो शाक होते हैं वो हरे होते हैं, और झाड़ियां जो हैं आपकी जो होती हैं वो हरी हो सकती हैं और नहीं भी हो सकती है। इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है क्योंकि ये पेड़ पर निर्भर करता है। हाँ, वो बात अलग है कि तालिका के आधार पर आपको भरना है। तो तीन यहाँ पर आपको भरकर बताए गए हैं, तीनों से आपने बहुत कुछ सीख लिया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं कि ये जो चीजें हमने सीखी इससे क्या क्लियर हुआ। कहते हैं कि हमने जो कुछ भी जाना, यानी हमें यह भी जानना चाहिए कि जो शाखाएं हैं उसके पास तने के आधार से अथवा कुछ ऊंचाई के बाद निकलती है या नहीं, ये बातें भी हमें समझनी चाहिए। जो ऊपर यहाँ पर लिखा है ना कि आप उसे मापिए मोटाई को, और साथ ही ये भी सीखिए कि उसके आधार से निकल रही है या नहीं निकल रही है। कहते हैं क्या कि हम प्रेक्षित सभी पौधों के जो सारणी है, यानी कि पौधों को जो सारणी 7.1 में वर्गीकृत किया गया है, उसमें और भी कुछ पौधे लिख सकते हैं। कुछ उदाहरण दिखाए गए हैं, आप और अधिक पौधों के लिए एक दो तीन कॉलम जो खाली छोड़े गए थे बेटा उसको आप भर सकते हैं और उसको पढ़कर कॉलम चार को भरना है हमें, ठीक है। इस तरीके से आपको ये बेटा कर लेना है। तो यहाँ पर आपका एक दो तीन, ये तीन जो खाली रह गए इनको भरना है। इन लक्षणों के आधार पर हम अधिकांश पौधों को तीन संवर्ग के अंदर वर्गीकृत करते हैं, यानी कि तीन संवर्ग आ जाते हैं बेटा, एक शाक, दूसरा वृक्ष और तीसरा आ जाता है आपके पास झाड़ी। ये वर्ग है शाक, झाड़ी और वृक्ष। इन्हें चित्र 7.3 में दिखाया गया है। इसके आधार पर बेटा आप समझ सकते हैं। तो जो हमारे ये देखिए आप, ये जो है हमारा क्या है, इसे क्या कहेंगे, इसे क्या कहेंगे और इसे क्या कहेंगे। जो ये है बेटा शुरुआत से ही है और इसके तने पतले से हैं, तो ये बेटा आपकी हो गई शाक, ठीक है, जो हल्के फुल्के होते हैं। दूसरा आगे आपके पास इसके तने बहुत ज्यादा सघन है और है आधार से ही, तो ये आ गई आपकी झाड़ी। उसके बाद अगर हम वृक्ष की बात करें तो इसमें ऊपर से हैं और मोटे हैं, पत्ते भी ज्यादा हैं और बहुत ज्यादा सघन है, तो ये कहलाएंगे बेटा आपके वृक्ष। हरे एवं कोमल तने वाले पौधे को हम शाक कहते हैं। ये सामान्यतः छोटे होते हैं और अक्सर इनमें कई शाखाएं नहीं होती है, यानी कहने का मतलब इसमें मुख्यतः एक दो शाखाएं ही होती हैं। किसमें? शाक में। तो शाक हल्के फुल्के होते हैं, सॉफ्ट होते, कोमल होते हैं और कई शाखाएं नहीं होती हैं इसमें। कुछ पौधों में शाखाएं तने के आधार के समीप से निकलती हैं, तना कठोर होता है परंतु अधिक मोटा नहीं होता, इन्हें झाड़ी कहते हैं। यानी कहने का मतलब झाड़ी की परिभाषा कोई पूछे तो आप क्या बताएंगे? ऐसे पौधे को हम झाड़ी कहते हैं जिनके शाखाएं या जिनकी शाखाएं उनके आधार से निकलती हैं, तना कठोर होता है पर बहुत कठोर नहीं होता, बहुत मोटा नहीं होता, इन्हें हम झाड़ियां कहते हैं। कुछ पौधे बहुत ऊंचे होते हैं और इनके तने सुदृढ़ होते हैं और गहरे होते हैं, हरे नहीं होते हैं। इनमें शाखाएं भूमि से अधिक ऊंचाई पर तने के ऊपरी भाग से निकलती हैं, यानी इसमें तने के ऊपरी भाग से निकलती हैं और इसमें बेटा तने के निचले भाग से निकल रहे थे आधार से, इन्हें हम वृक्ष कहते हैं। तो ये वृक्ष की परिभाषा है। उपयुक्त अभिलक्षणों के आधार पर क्या आप सूचीबद्ध पौधों को वर्गीकृत कर सारणी 7.1 कॉलम चार को भर सकते हैं? कॉलम नंबर चार देखिए क्या है बेटा, कॉलम नंबर चार ये है, देखिए क्या भर सकते हैं, बिल्कुल ये भरा हुआ है पहले से, शाक, वृक्ष और झाड़ी। कॉलम एक में उनकी ऊंचाई है, कॉलम दो में बेटा तने के बारे में है, मोटा है, हरा है, कम मोटा है, कठोर है। और वहीं पर कॉलम तीन है, शाखाएं कहां से मिलती है, तने के आधार से या तने के ऊपर से हो सकता है बेटा। और उसके बाद हमने इसको वर्गीकृत किया किसमें, वृक्ष में, और बेटा किसमें किया हमने, शाक में, और बताओ बताओ, और झाड़ियों में, बिल्कुल सही। चलिए।